बिहार के सोनपूर में लगने वाला है एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला इस साल 21 नवंबर से शुरू होने जा रहा है यह मेला 25 दिसंबर तक चलेगा बता दें कि यह मेला हर साल 9 नवंबर दिसंबर के महीने में कार्टिक पूर्णिमा में लगता है इस मेले में पशु पक्षियों की खडीत बिक्री के लिए तो लोग आते ही हैं दूर दूर से लोग इस मेले को देखने और घूमने भी पहुँचते हैं ऐसे में अगर आप भी यह वर्ल्ड फेमस सोनपूर मेला घूमना चाहते हैं तो बिहार राजिप पर्यटन निगम आपको एक बहतरीन मौका दे रहा है लोग कम खर्च में इस मेले का आनंद उठा सकेंगे इसके लिए निगम ने पतना से सोनपूर का एक स्पेशल टूर पैकेज बनाया है आपको बता दें कि इस टूर पैकेज के अनुसार पर्यटक सिर्फ 200 रुपे में ही सोनपूर मेला घूम सकते हैं सिर्फ इतना ही नहीं इसी 200 रुपय में सोनपूर मेला घूमने के साथ यात्रियों को कई और सुविधाएं भी बिहार राजिप पर्यटन निगम दे रहा है पटना सोनपूर पटना टूर पैकेज में गाइड, पानी का बोटल और स्नैक्स के पैकेज भी पर्यटकों को दिये जाएंगे पर्यटन निगम के अनुसार इस टूर पैकेज के लिए गारी हर रोज सुबह दस बजे पटना के कोटलिया विहार होटल से खुलेगी वहीं दिन भर सोनपूर मेला घुमाने के बाद शाम 6 बजे वापस पटना के लिए लोटेगी आपको बता दे कि इस टूर पैकेज में आप सिर्फ सोनपूर ही घुम पाएंगे लेकिन सोनपूर के अलावा भी कई जगहों पर अगर आप जाना चाहते हैं तो पटन निगम ने इसके लिए भी टूर पैकेज तयार किया है यह टूर पैकेज पतना वैशाली बासोकुन सोनपूर पतना का है इसके लिए घूमने वाले पर्यटकों को दो तरह का किरायक चुकाना होगा अगर आप पटना से वैशाली, बासो कुन, सोनपूर AC बस में घूमना चाहते हैं तो इसके लिए प्रती व्यक्ती 600 रुपे लगेंगे वहीं ट्रैवलर से जाने वाले लोगों को 450 रुपे का बुक्तान करना होगा इसमें पर्यटकों को गाइट, पानी का बॉतल, स्नैक्स और लंच दिया जाएगा बता दे कि इस टूर पैकेज के लिए 21 नवंबर से बुक्किंग शुड़ी होगी लाइफ सिटीज के लिए जैब हासकर के रिपोर्ट